अब हम सूफी क्या है इसका शाब्दिक अनुवाद क्या है और इनके क्या ट्रेट्स है इनका क्या करेक्टर है ये जानने के बाद हम बढ़ते हैं अरब में सूफी वाद का प्राजुर भाओ और विकार कैसे हुआ अरब खेत्र में अरब खेत्र में जो सूफी मत है ये एकांत जीवन और पाक जीवन बिलकुल साफ शुद्ध जीवन जीने की भावना के साथ शुरू हुआ था ततकालीन समाज में जो बुराईयां आने लगी थी जैसा कि होता है हर धर्म के साथ कुछ वर्षियों बाद कुछ एक और दो दशक के बाद कुछ बुराईयां घेरने लगती हैं जो कई बार unavoidable भी रहती हैं क्योंकि यदि आप दूसरे धर्मों के साथ संपर्क में आ रहे हैं यदि आप खेतरी रीती रिवाजों से संपर्क में आ रहे हैं तो एक तरीके से थोड़ा सा संघर्ष होता है और उस संघर्ष का परणाम कुछ हर अलग-अलग खेतरों में अलग-अलग निकलता है वही ब एक ऐसा वर्ग सामने आया जो इन सब से संघर्ष से इन सब विचारों के मुद्दों से दूर हटकर कोशों दूर रहकर केवल वो एकांत चिंतन में विश्वास करता था शुद्ध जीवन में विश्वास करता था और इनका लक्ष होता था कि ऐसा करते हुए प्रैश्चित करना तो ये सूफी वाद जो है वो प्रैश्चित्ता का परिचायक है किस चीज से प्रैश्चित इस पर हम फिर आगे देखेंगे लेकिन फिलहाल ये समझने की कुशिश करें कि सूफी पंथ, सूफी संपरदाय, प्रैश्चित्ता का परिचायक था एकांथ, पाक जीवन का परिचायक था और इसकी शुरुआत वैसे हुई आरब खेतर में वैसे तो ये इसलाम के पालक थे लेकिन बढ़ते हुए कर्मकांड के प्रभाव से एक तरीके से एक खाफा थे कर्मकांड इनके ये लोग कते ही नहीं मानते थे आपको याद होगा कि मैंने बताया था कि कैसे तद्काली इसलामिक विद्वानों ने अबादत का पक्ष लेते हुए बात की थी और कर्मकांड पर जोर दिया था ये सुफी उसके विरोधी थे दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि तद्काली इन विद्वानों के विरोधी हो गया थे उन्हें ये बात रास नहीं आ रही थी कि इन विद्वानों के द्वारा जो इसलाम के जो नए इंटरपटेशन दिये जा रहे हैं या इसलाम के जो इंटरपटेशन दिये जा रहे हैं वे इनके गले नहीं उतर रहा था तो कर्मकांड को नहीं मानते थे ये इनकी दसवी विशेषता आप समझ सकते हैं ये जो सूफी संथ थे इनके मूल रूप से इसमें कुछ नाम है जो बड़े प्रसिद्ध हैं उनमें इबराहीम बिन अधम इबराहीम बिन अधम अबु हाशिम इमाम हसन बारी या इमाम हसन बसरी भी कहते हैं ये मुख्य थे तीन लोग बड़ा मुख्य नाम है और सूफी बाद ये दसवा बिन्दू आप सूफी बाद के नाम से आप ले सकते हैं या ग्यारवा बिन्दू बलकि कहूं अगला बिन्दू आप ये मान लीजे कि इनका जो विचार धारा थी उसके केंद्र में प्रेम प्रेम बहुत नहित था प्रेम साधना और आखिर क्यों नहीं क्योंकि ये लोग जिस बैक्ग्राउंड से आये थे जिस पुष्ट भूमें आये थे अपने आसपास जो देख रहे थे सतत संघर्ष विचारों का संघर्ष विचारों की टकराहट विविन धर्मों का संघर्ष और फिर खलिफाओं की द्वारा तरह तरह के युद्ध धार्मिक युद्ध ये जो बाद में हुए लेकिन कड़वाट बहुत पहले से शुरू हो गई थी तो इसलिए इनकी भावनों के केंदर में प्रेम साधना था इनोंने स्विकार किया अगला विचार इनका की परमात्मा जो है वो सर व्यापक है अललाыв इस ओल परवेसिव सभी जग़ व्यापत है अललाःई इस ओल परवेसिव और अपने को स्वैम परमात्मा का प्रितमा माना परमात्मा का या अल्ला का प्रितमा मानते हुए इन्होंने आरदना की इनका प्रेम पाना ही इनका अपना उद्देश था तो सूफी वाद का उद्देश क्या अल्ला का प्रेम पाना और अल्ला के प्रेम पाने के लिए प्रायश्चित और प्राय तमाम मानते थे, अब ये तो हुई सूफी संतों की विचार, आपको याद होगा जो चार तरीक शरिया में जो चार प्रकार के जो कानून बने थे, चार कानूनी शाखाएं बनी थी, उनमें जो अंतिम शाता थी, हन्बल, उसके बारे मैंने बताया अत्यंत रूडिवादी थे इन रूडिवादियों ने इनका बहुत विरोध किया और एक तरीके से हम कहेंगे कि लगबग अधिकतर लोगों ने इनका काफी विरोध किया, क्योंकि इनके विचार बिलकुल कुछ तरीके से इसलाम से कुछ हटे हुए थे, एकांत वास पे ज़्यादा विश्वास करते प्रेम पर बहुत विश्वास था इनका और इसलिए समय के साथ साथ रूड़ वादियों के द्वारा इनका विरोध किया जाने लगा, यहां पर घटना करम होता है, तो यह विरोध जो है वह बढ़ता गया और इनका प्रेम जो है वह तीवरतर होता गया, प्रेम इतना तीवर होता था इन अपने अलाह के प्रतीन का जो प्रेम जो प्रदर्शन था या प्रेम की जो भावना थी, या प्रेम संबंदी जो उबदेश था, वो बहुत ही तीवर होता था, और एक संत महिला जो बसरा की थी, जिसका नाम रबिया था, रबिया ने अप अपनी शायरी में सूफी संतों के इस प्रेम भावना को बहुत पश्ट तरीके से बताया है और उसकी तीवरता पर बार बार अपनी उसकी तीवरता का अपनी शायरी में बार बार लेख किया है जैसे मैंने इसकी बात की ऐसे ही एक एक और थे बयाज़िद बिस्तामी बयाज़िद बिस्तामी वो एक इरानी सूफी संत थे उसने भी अपने अपनी बात को किस तरीके तर रखा कि ईश्वर में हम लीन हो जाएं याने प्रेम मीरा बाई ईश्वर में लीन होने की भावना को प्रदर्शित करती हैं अपने भजनों में यहीं बात यहां पर राबिया के साथ साथ एरान के संत बयाज़िद बिस्तामी वे भी कहते हैं और उन्होंने ईश्वर में तलीनता की बात को सामने रखा उस पर जोड़ दिया है इनकी जो मृत्य हुई थी इनकी मृत्य हुई 875 में और यहने 875 के आज़ पास हम देखते हैं कि वह संप्रदाय आने लगा था जिसे हम सूफी संप्रदाय कहते हैं और इस्लामिक धर्म का उद्धाय यदि हम देखें तो वो 610, 620, 630 के बाद हुआ तो करीब 200 वर्षों के बाद ये एक नया संप्रदाय नहीं विचारधारा लेकर सामने आने लगा लेकिन मूल रूप चे लोग इस्लामी ही रहे सूफी धर्म के बारे में अगली बात जो आपको जाननी है प्रेम के बाद वो ये है कि ये लोग संगीत और बाजों का बड़ा उप्योग करते थे एक तरीके से जिसे हम कहते हैं समा बांधना तो ये लोग समा की विवश्था करते थे ये लोग संगीत कारक्रमों का आयोजन करते थे जिसमें बाजों का बड़ा उप्योग होता था और ऐसी जो सभाए होती थी उसे ही ये लोग समा कहते थे समा बांधना, तो इसको समा कहते थे, ये सूफी वाद, सूफी परंपरा का एक महत्पूर्ण पहली था, प्रेम, संगीत, एकांतवाद, वूलन कपड़े, उसके बाद विलासिता से दूर, प्रायश्चित, आदिया दिया, धुल्नुन मिश्च्री, आठ सट इस्वी, इसने कहा था, जो कि इसलाम की भक्ति, एक बुड़ी औरत, वो सत्य वीरता एक नाविक से सीखी है, उसने बताया, कि इसने इसलाम की जो भक्ति सीखी है, वो एक बुड़ी औरत से सीखी है, और सत्य वीरता नामक एक नाविक से सीखी है, अर्थत क्या है, कि उसका ये कहना है कि ये जो सच्चाई और प्रेम ये इस सूफी साधना का एक अभिन हिस्सा है तो धुलनु मिश्री 861 इस्वी में अबासी खलीफा जिसके उबहत करीब था उसने बात कही है आज भी धुलनु मिश्री की कबर है मिश्र के पिरामिडों के बराबर मानी जाती है इन्होंने मिश्री जिन्हें जो रूड़ी वादी इसलाम था जो परमपरावादी इसलाम था जो थोड़ा कट्टरता की और बढ़ चला था उस पर उन्हें बहुत कठोर प्रहार की और कड़ी चुनौती दी दूसरी और अब्दुल अर्बी जो ग्यारा सौ पैंसट से लेकर बारा सौ चालिस तक के काल में इन्होंने सूफी संप्रदाय को एक नया रूप दिया मैं जो बात कर रहा हूँ अभी ये चार-पांच वे लोग थे जो सूफी संप्रदाय के प्रसिध नाम है और यदि आपको प्रश्ण पूछा जाया कि सूफी संप्रदाय कि कुछ संतों के बारे में और उनके विचार थोड़े सामने रखें तो इसमें ये नाम जरूर आएंगे और जो ये नाम बता रहा हूँ आपको धुलनुनु मिश्री के बाद अगला नाम जो मैंने बताया कि वो अब्दुल अर्भी ग्यारा सो पैंसट से बारा सो चालिस ये इसलिए प्रसिद्ध है कि इसने सूफी वाद को एक तरीके से रहस्य का जामा दिया और ये अगला बिंदु हो जाता है यदि आप से सवाल पुछा जाए कि सूफी वाद क्या है सूफी धारा से आप क्या समझते हैं तो ये चौदा पंद्रा बिंदु आपको लिखने पढ़ेंगे बताने पढ़ेंगे जिसमें अभी जो मैंने आखरी में बताया वो था रहस्य वाद की ओर ये आगे बढ़ता है इसका जो दर्शन है इसकी जो फिलासफी है वो रहस्य वाद क्यों से ज्यादा प्रभावित है इनके विचारों को रूरी वादी इसलाम ने तो कतई स्विकार नहीं किया और इसका कहना था वैसे ही कि इश्वर सर्वेवापी है सभी मानो समान है खुदा की जो जहलक है खुदा का जो पुट है वो सभी में पाया जाता है ऐसा इनका भी कहना था जो सामान निता सभी संतों का विचार होता लेकिन ये संत इसलिए विशेश प्रदिद हैं कि उन्होंने सूफी वाद को एक तरीके से रहस्य वाद का रूप दिया बस्रा जो खेत्र है वह सूफियों का केंदर था देखिए नक्षे में बस्रा कहा है बस्रा आपको याद होगा बस्रा वही खेत्र था जहां पर प्रारंभिक लड़ाई के समय खाना वदोश लोगों को सैनिक शिवर में रखा जाता था जिन दो शहरों में से रखा जाता था उनमें से उल और बस्रा बस्रा शहर में बहुत बड़ी संख्या में खाना बदोश लोगों को सैनिक के रूप में रखा जाता था इन खलिफाओं के द्वारा ताकि वे उनका नियंतरन मक्का मदीना से बस्रा पर बहतर रहे जहां जो बस्रा जो सूफियों का केंदर था जहां मन्जूर हलाल सूफी वाद के प्रमुक विद्वान थे तो ये अगले विद्वान हुए मन्जूर हलाल जैसा मैंने बताया है बस्रा ख्यतर के बारे में और वहां जो बसाहट थी उस बसाहट में सैनिक तो थे ही साथ ही साथ सूफी संतों का केंदर भी बन गया था यहां मन्जूर हलाल नाम के बहुत प्रसिद्व सूफी वाद के प्रमुक विद्वान रहते थे जिनका नाम था मन्जूर हलाल इनकी सोच एक कदम और आगे थी वे कहते थे कि अल्ला से अनुमती मैंने प्राप कर ली है और उस अनुमती के तहट स्वैम को वो अन्हलक हल्तक कहते थे अन्हलक यह स्वैम को कहते थे जिसका अर्थ है मैं स्वैम ही इश्वर हूँ मैं स्वैम ही इश्वर हूँ ऐसी सोच यह बड़ी करांतिकारी सोच थी उस परिप्रेक्ष में और इनके द्वारे यह कहा जाना उसमें सूफी वाद को और आगे बढ़ाया अन्य विद्वानों की तरह यह भी सर्व्यापी इश्वर की विपस्तित पे विश्वास करते थे और उन्होंने काफी कोशिश की कि वो सिद्ध कर सकें कि इश्वर जो है वो सर्व्यापी है बहुत समय बाद इबन अर्भी के विचारों को आधार मान कर बहद तुल नुजूद की दार्शनिक अवधारना रखने का श्रे इनको जाता है बहद तुल वजूद इस अवधारना को इस दार्शनिक विचारधारा को रखने का श्रे इनको जाता है ये जो विचारधारा है मंजूर हलाल किये विचारधारा किसे प्रभावित हुई इबन अर्बी के विचारों से सूफी बात की बात करें तो ये बात तैह है कि जो रूडिवादी इस्लामिक विचारधारा के लोग थे परंपरा गय ते 34 धरा के लोग थे वे सूफी वाज का दिन प्रतिदिन विरोध कर रहे थे और वो विरोध बढ़ता ही जा रहा था इस बढ़ते हुए विरोध को खत्म करने के लिए एक विधवान जिनका नाम है अल गजाली क्या नाम है? अल-गजाली जो सूफी संत हैं दस उन्ठावन से ग्यारा सो बारा का इनका काल होता है दस उन्ठावन से ग्यारा सो बारा इस काल में उन्होंने काफी कोशिश की कि रूड़ी वादियों और सूफी संतों के विचारों में जो टकराहट है उसको कम किया जा सके उनके बीच में सामंजस से बैठाया जा सके एक तरीके से समझोता हो तो विरोध समाप करने के लिए उनने कई महत्पूर्ण कदम उठा है जलाल अद्दून रूमी और फरिद अद्दीन अत्र इन्होंने भी सूफी बाद के परिचार के लिए काफी प्र सूफी संतों की रहन साहन उनकी शैली उनका क्रिया कलाप उनका रहस्य उनके अपनी पूरी जीवन शैली को पूरी दिंचरिया को रहस्य मही बनाए रखना ये जो तरीका था वो एक तरीके से इसलामिक मूल इसलामिक जिसे रूड़िवादी इसलामिक कह सकते हैं उससे मेल लिखाता था तो इसलिए दोनों के बीच में सामन जैसे बैठाना बड़ा मुश्किल हो रहा था और प्रयाज भी सतत हो रहा थे यद्यपी सूफी वाद का जो प्रेणा स्रोत है या सूफियों का जो प्रेणा स्रोत है वो तो कुरान ही था हदिस ही था लेकर उसके बावजूद भी सूफी वाद का विरोध होते रहा और सारे विरोध के बावजूद भी सूफी वाद जो है वो इसलाम का ही एक अंग बना रहा उसने कभी भी अपने को इसलाम से अलग नहीं माना क्योंकि उनका जो आधार था, वो हदिस में था, वो कुरान में था, वो उसमें इसलाम में एक तरीके समादिश्ट था, उसमें इसलाम में अंदर नहित था, तो इसलिए ऐसी कलपना भी नहीं की जा सकती थी, कि सूफी वाद इसलाम से अलग होके एक नए धर्म का रूप ये इसलाम में सतत रूप से बना रहा, यदे पी सतत प्रियास विविन्न सूफी विचारकों के द्वारा इस बात के लिए होता रहा, कि इसलाम के जो रूड़ी वादी में द्वान हैं, उनसे बहतर तालमेल बैठाया जाए, लेकिन सफलता उतनी अपेक्षित नहीं थी, ये तो हुई सारी बातें सूफी वाद पर, और सूफी वाद पर का जिक्र करना इसलिए आवशक था, क्योंकि हमारा विशा है ग्यान और संस्कृति, इसलाम के परिप्रेक्ष में ग्यान और संस्कृति का विकाथ, इसलिए सूफी वाद का हैं जिक्र हुए, क्योंकि उसने एक नई तरह की विचार धारा को जन दिया अब ग्यान के हम दूसरे पहलू पर आते हैं धर्म से हटकर बॉधिक ग्यान तारकिक ग्यान के ओर जहां पर कुछ नए नए विचार और सामने आया इसलामी विद्वान जिनलों का संपर्क यूनान से हुआ जो पूर में था और इरान यूनान इन सब पे विज़ाई पाने के बाद उनका जो संपर्क बढ़ा तो इसके दर्शन से प्रभावित होकर इसलामिक विद्वानों ने एक नए तरीके के विश्व की कल्पना की उनका जो विश्व था वो एक एक दूसरे तरह का विश्व था साथवी सदी के आसपास ससानी में जो पुराने यूनानी संस्कृती थी उसके हम बहुत सारे अवशेश, बहुत सारे खंडित चिन देखे जा सकते हुँ ये किसके ससनी अंपायर के जो पुरानी यूनानी संस्कृती से प्रभावित था सीरिया, मेसोपतेमिया, सीरिया जो उत्तर में है, मेसोपतेमिया जो पश्चिम में इनके विद्यालियों में उस समय विविन्द विश्यों के अलावा गणित पढ़ाये जाता था चिकित्सा जैसा विश्य पढ़ाय जाता था और साथ ही दर्शन याने फिलासोफी इसका भी अध्यन करवाय जाता था निश्यत रूप से ऐसे विश्यों का अध्यन जब करवाय जा रहा है तो जो भी संपर्क में आया उस पर इनका प्रभाव पढ़ा होगा अर्थात इसलाम का इन लोंगों से संपर्क होने पर इसलामिक लोंगों पर इसका प्रभाव निश्यत रूप से पढ़ा होगा परणाम क्या हुआ कि इसलामिक सभिता में इसलामिक सभिता और रिच हुई और गहरी हुई उसकी संस्कृती भी गहरी हुई और परणाम कि कई पुष्टकों का जिससे इनका तालुकात हुआ जिनसे इनका सामना हुआ उन पुष्टकों का बहतर समझ के लिए उन्होंने कराया अपनी भाष्या में आठवी सदी में आठवी दस्वी सदी में तो मैंने आपको बताया था कि खलीफाओं ने तो अनुवाद जिभाग भी बना दिया था और इस अनुवाद जिभाग के जो लोग थे अधिकारी लोग इन्हें बहुत महत्पूर्ण माना जाता था प्र बैतुल हिकमत कहा जाता था बैतुल हिकमत अर्थाद ग्यान का घर इतना महत्पूर्ण इस्थान इसलामिक विद्वानों ने इसलामिक प्रचारकों ने इसलामिक अनुवाईयों ने ग्यान को दिया और ग्यान पिपासा की पूर्ति के लिए विविन धर्मों में विविन भाशाओं में जो किताबें लिखी गई थी उसका अनुवाद कराने है तो उन्होंने अनुवाद विभाग बनाया जिसका नाम बैतुल हिक्मत अर्था ग्यान का घर ऐसा नाम दिया इस जगह इस ग्यान के घर में बैतुल हिक्मत में उन्होंने एक तरीके से बाइजिन टाइ अलग-अलग जो ग्यान था उसका अनुवाद किया भारत भी उसमें शामिल था ये वही काल है लगबग जब मौमद गजनी गजना पे शासन कर रहा था यही काल से अर्थ मेरा तातपर है 1098 में वहां शासन कर रहा था इस काल के आते आते तो काफी विश्तरित अनुवाद हो चुके थे क्योंकि अनुवाद विभाग की स्थापना लगबग आठवी से दस्थापनी के बीच में होई थी भारत की जहां तक बात करें तो पंच तंत्र का भी अनुवाद फार्सी भाषा में किया गया और पंच तंत्र की कहानियों से अरब जगत वाकिफ हो गया कई भारती पुस्तकें जिसमें आरबहत का सोर सिध्धान थम्ले इसके अलावा आधनि गणित में दशमला पढ़्धि जो जिसका जिसका प्लाजुरुभाव भारत से हुआ जिसका आधार भारत में माना जाता है जो भारत की देन माना जाता है वो भी अब वहां पहुंच टिका था तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अनुवाज विभाग के बल पर इसलामिक विद्वानों ने और अपनी ग्यान प्रिपासा क को संतुष्ट करने के लिए उन्होंने ग्यानारजन में कोई कमी नहीं की और विभिन समुदायों विभिन धर्मों विभिन सब्विताओं से संपर्क में आने पर जो भी उन्हें ग्यान मिला उसे उन्होंने सुनिश्चित किया कि उनकी पहुंच इन ग्यान भंडार की ओर ह और उसमें अनुवाद्य भाग का एक बहुर अहम योगदान था। भारत का पंचतंत्र, भारत के आरे भट की पुस्तक सौर सिधान, भारत का जो गनित का जो ग्यान था, विशेशकर दिशमला प्रणाली जिस भारत की देन ही माना जाता है, वो भी वहाँ पहुंची और बार लिक्षों ने इस दशमलों के ग्यान को योरप तक पहुंचाया, तो कैसे देखिए, यात्रा करते या ग्यान सतत रूप से, एक खेत्र से, दूसरे एक खेत्र, जर्नी करते-करते अंता योरप पहुंचता है, और हमारे हां की जो दशमलों प्रणाली है, वो अब योरप मे उससे सब लोग वाकिफ होजाते हैं, कि आप उसको बिंदुवार समझें, और उन बिंदुओं को सूफी वाद की व्याख्या करते समय, अपने ध्यान में रखें, थोड़ा सा हम उसको दूसरे तरीके से भी जरा समझने की कोशिश करें, जहां तक कारण और उसके विस्तार की बात है, तो यह जानना जरूरी कि सूफी वाद के जन्म का एक कारण ये भी था, या सूफी वाद के उदै का एक कारण ये भी था, कि जिस काल में ये बातें हुई, उस काल में एक नवीन वर्ग सामने आ चुका था, एक ऐसा नया वर्ग, जो अरब, सीरिया, इरान, इराक, मिश्र, वहां टर्की और इसके अलावा वे ख्षेत्र, परशिया के ख्षेत्र, इरान के ख्षेत्र, जो से एम्पायर के अरब एम्पायर से या इसलाम से जुड़ चुके थे, उनका एक मिश्रण सामने आया, मैंने उस दिन भी इसके पहले के वीडियो में भी आपको बताने की कोशिश की है, कि कैसे मिश्रण ने एक नए विचार को दम दिया, नई संस्कृति को दम दिया, और उसी संस्कृति का हिस्सा था कि ये नवीन वर्ग आया, जिसके कुछ विचार अलग थे, सोच अलग थी, कौतूहल था, उच्छुक्ता थी, जिग्यासा थी, जीवन को बहतर समझने की ललक थी ये लोग जो नवीन वर्ग था, ये रहस्य वाद, रहस्य, रहस्य वाद पर इसका विश्वास था, और जीवन को एक रहस्य की तरह देखता था, और इसका मानना था कि तपस्या इसका एक उत्तर है, इसको पाने का, सूफी के लक्षों को पाने का, सूफी विचार धारा के तहां तपस्या एक बहुत अहम अंगुआ करता था इनकी ये सोच थी कि ये जो संसार है संसार भौतिक सुधाओं से भरा है और हमने पाया है यानि सूफी संतों का कहना है कि हमने पाया कि ये जो मार काट लाई जगड़े और ये सब जो हो रहे हैं लूट पाट इसके पीछे वो भौतिक सुख की दौड़ है इसके पीछे भौतिक सुख को पाने की जो उतकंठा लोगों में है वो इसका कारण है साथ ही इनका ये कहना था आपको याद होगा कि मैंने पहले पूर में बताया आपको कि कैसे इसलाम ने जो चीजों को वर्जित किया था ऐसी वर्जित चीजों पर भी इसलाम के कुछ अन्याई एक अलक रास्ता सब्सक्राइब कर लिए थे और लूट कर ऐसी कुछ चीजों उन्होंने शुरू कर दी थी ज़ो धन के प्रति उनके लगाओ को दिखाती थी बहुत इक सुख सुवधाओं के तरफ जाने की इच्छा को बताती थी इन सूफी संतों की विचार धारा थोड़ी अलग थी इन्होंने का बहुत इक सुवधाएं, संसारिक सुवधाएं इनसे हमको दूर रहना आवश्यक है संसार से विरक्ति इसके लिए जरूरी है क्या संसार से विरक्ति ये सूफी वर्ग का मानना था और इसलिए उनका कहना था कि संसार से विरक्ति जा भौत इक सुवधाओं से दूर होने का तात्पर ये है कि एक तरीके से हम वैरागी बन जाएं वैराग्य और यदि हम वैरागी बनते हैं तो उसकी पराकाष्ठा पर जाते हैं वैराग्य की पराकाष्ठा पर तो हमें एक तरीके से सरवेश्वरवाद की अनुभूती होती है सरवेश्वरवाद इस शब्द का उप्योग पहले किया जा चुका है सरवेश्वरवाद की अनुभूती का अर्थ यह है कि मानाओं की आत्मा और आत्मा के निर्माता इन दोनों में बहुत निकटता आती है कब आएगी जब हम वैराग्य लें और वैराग्य के जब चरम पर पहुंचें तो पूरी संभावना है कि मानाओं की आत्मा और आत्मा के निर्माता अर्ता अल्लाह खुजा इनके बीच की निकटता बहुत अच्छी हो जाएगी बहुत पास होंगे इन दोनों के बीच का मिलन याने मानों की आत्मा और आत्मा के निर्माता याने अल्लाह का मिलन तभी संभाव है जब हम वैराग्य के ओर जाएगी जब हमारी भातिक चीजों से उत्पन हुई उत्कंठा शुन होती चले जाए हम भांसारिक सुखों से दूर होते चले जाएं तो मिलन संभाव होगा और उससे हमें जहां एक और हम भातिक सुख से दूर सुते जाएंगे दूसरी और वही हम खुदा के निकट जाते जाएंगे खुदा के प्रति हमारा प्रेम तीवर तीवरतर तीवरतम होता जाएगा और यही खुदा के प्रति प्रेम को ही उन्होंने अपनी भाशा में इश्क कहा इश्क खुदा के प्रति प्रेम को अपनी भाशा में इश्क कहा ये खुदा के प्रति जो तीवर प्रेम है उसको किस रूप में व्यक्त करेंगे इस पर मैंने आपको बताया था कि इनकी जबती करते थे, समा बांधते थे, जिसको हम कहते हैं, ये तीवर प्रेम जो है, संगीत के माध्यम से जो प्रगट होता था, वह क्या कहलाता था, समा, समा यदि एक तरीके से सामुहिक संगीत, जिसमें एक साथ सब लोग बैठ कर, अल्ला को याद करते हैं, और संगीत के जरि तो, तो आपको ये भी जाना होगा कि सूफी वाद, में मैंने आपको बताया था कि सूफी वाद के दरौजे उन्होंने सब के लिए खोल रखे था, सबी वरगों के लिए सूफी वाद का दौर खुला था, ऐसा नहीं था कि वो या उच्च वरग के लिए हो, या निमन कारण बना इसके विस्तार का कारण बना सूफी वाद की जब बात करें तो एक आपको यह जानना होगा कि उसमें कुछ लोगों ने इसमें बहुत महत्पूर्ण भूमिका निभाई है और उन महत्पूर्ण भूमिका निभाने वालों में जो तीसरा नाम आता है वह है उसने खलीफा को चैलेंज किया था खलीफा का विरोद किया था और उनका कहना था कि सच्चा इसलाम और सच्ची वीरता यही हमें अल्ला की और पैगंबर की और ले जा सकता है सच्चा इसलाम और सच्ची वीरता सच्चे इसलाम की व्याख्या करते हुए कहा कि मुझे सच्चे इसलाम की जानकारी तो एक वृद्ध महिला से मिली किसे मिली एक वृद्ध महिला से यानि उसके लिए उन्होंने कहा कि मुझे किसी संस्था के पास जाना किसी संस्थागत तरीके से अर्चना करना इसकी कोई जरूरत नहीं कोई भी इसको समझा सकता है कोई भी से समझ सकता है तो उन्होंने एक वृद्ध महिला का उधारन दिया और इसके पीछे मकसद यही था कि किसी से भी समझाएदा अर्चाशी सची वीरता जल वहाँ से मिलती है उन्हें मिली थी ऐसा चुलन मिश्टरी का कहना था तो इस प्रकार इसने इसलाम को एक तरीके से व्यक्तिवादी रूप देने का उसने का मतलब उसका कहना था कि सूफी वाद कोई संस्था नहीं है यह कोई संस्था वाद नहीं है यह बलकि एक व्यक्तिवादी विचारधार है व्यक्ति हर व्यक्ति को अपने लिए प्रयास करें तो वो अल्लाह तक पहुंच सकता है इसके लिए किसी ऐसे मार्ग की जरौत किसी देखते हैं कि इसने ये जो चुनमन मिस्तरी की जो बाते थी जिसमें उन्होंने ततकालीन विचारों को विरोध किया एक तरीके से उन्होंने रूड़ी वादिता का विरोध किया और ये रूड़ी वादिता का विरोध एक तरीके से ततकालीन खलीफाओं ततकालीन रूड़ हो गई थी बहुत बड़ी चुनौती हो गई थी तो निशकर्ष ये है कि कुछ लोगों ने इसके विस्तार में बहुत अहम रोगदान वी है इसके पहले मैंने आपको रजिया का नाम भी बताया था वह भी एक ऐसी महिला थी महिला सूफी संद जिसने इसके विस्तार में योगदान दिया